Hi guys, welcome to my another video. आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Collective Noun या फिर Noun of Multitude के साथ कौन सी Verb यूज़ करनी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या होता है Collective Noun और क्या होता है Noun of Multitude, उसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। हाँ, Collective Noun and Noun of Multitude, वो प्रॉब्लम होने वाली है तो कोई बात नहीं, प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, अच्छे से समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हाँ, Collective Noun क्या होगा, देखो, when Collective Noun is used as singular, जब Collective Noun जो कलेक्टिव वर्ड होता है, ग्रुप ऑफ पर्सन या group of place, things, animal का नेम होता है ग्रुप का, उसका नाम अगर सिंगुलर में आता है तो वहाँ पर वो Collective Noun होगा। ओके, एंड Verb हमारी सिंगुलर होगी। क्या याद रखना है आपको, जब भी कोई Collective Noun एज लाइक आप बोल सकते हो group of person, group, group of things आता है, उसका नेम आता है, तो वहाँ पर Collective Noun होगा जब वो सिंगुलर में यूज होगा। ओके, एंड उसके साथ हम Verb भी सिंगुलर यूज़ करेंगे, याद रखना है आपको। और हाँ, जब आपका Collective Noun is used as plural, plural में आता है, ठीक है, कभी-कभी Collective Noun को हम प्लूरल मान लेते हैं तो वहाँ पर हो जाता है Noun of Multitude, ठीक है, क्लियर। जहाँ पर हम Collective Noun को सिंगुलर मानते हैं वहाँ पर हो जाता है Collective Noun वो, एंड जब Collective Noun को प्लूरल नाउन माना जाता है तो वहाँ पर हो जाता है प्लूरल Verb नाउन, और वहाँ पर हम प्लूरल Verb भी यूज़ करेंगे, ठीक है। और देखो यहाँ पर अगर हमने प्लूरल नाउन माना है तो उसको Noun of Multitude करेंगे और प्लूरल Verb यूज़ करने वाले, जैसे गवर्नमेंट हो गया, board, staff, committee, jury and company, ये सारे वर्ड्स होते हैं जो कि यूज़ होते हैं Collective Noun के साथ। ओके, एज लाइक एग्जांपल देखेंगे, the jury was divided in its opinion, and second example है the jury were divided in their opinion. तो हाँ, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि देखो हमने यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल पे ज्यूरी को क्या माना है, सिंगुलर। ओके, हमने ज्यूरी, ज्यूरी को माना है सिंगुलर, इसीलिए हमने यहाँ पर Verb भी कौन सी यूज़ करी है, सिंगुलर वाज। ओके, और इसी के अकॉर्डिंग हमने प्रोनाउन भी इट्स यूज़ किया है जो कि सिंगुलर है। याद रखना है आपको, जब भी आप Collective Noun को सिंगुलर मानोगे, ठीक है, तो वहाँ पर आपको Verb भी सिंगुलर यूज़ करनी है एंड प्रोनाउन भी सिंगुलर यूज़ करना है। इसका कोई कंफर्म रूल नहीं है। सेकंड वाला एग्जाम्पल भी आपका करेक्ट है, बट यहाँ पर ज्यूरी को हमने अलग-अलग मान लिया है, ठीक है, यहाँ पर प्लूरल माना है, ज्यूरी के सारे मेंबर हो गए। ओके, उनको हमने ज्यूरी बोला है, तो यहाँ पर हमने Verb प्लूरल यूज़ करी है एंड प्रोनाउन भी हमने प्लूरल यूज़ किया है। तो आपको ध्यान रखना होगा कि जब आप Collective Noun को सिंगुलर कंसीडर करते हैं देन आपको Verb भी सिंगुलर यूज़ करनी है एंड प्रोनाउन भी आपको सिंगुलर ही यूज़ करना है। एंड Verb जब आप प्लूरल कंसीडर करते हैं, मानते हैं, देन आपको Verb प्लूरल यूज़ करनी है एंड प्रोनाउन भी प्लूरल यूज़ करना है। ओके, ये याद रखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट और समझेंगे कुछ जैसे अब आपको कन्फ्यूजन होगा कि कैसे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको अब और क्लियर होने वाला है। देखते हैं, यहाँ पर रूल दिया गया है, अगर आप सिंगुलर नाउन मानते हैं, यहाँ पर आप अपनी अकॉर्डिंग, अपने अकॉर्डिंग नाउन को चूज कर सकते हैं। आप सिंगुलर मानेंगे देन आपको सिंगुलर Verb यूज़ करनी है और सिंगुलर प्रोनाउन भी लगाना है, ठीक है। इस पर आप स्वच्छंद हैं, लेकिन हाँ एक चीज़ आपको ध्यान देनी पड़ेगी, अगर आपने सिंगुलर नाउन माना है देन आपको सिंगुलर Verb और सिंगुलर प्रोनाउन ही यूज़ करना है, आप नीचे नहीं यूज़ कर सकते हो। बट आप अगर प्लूरल नाउन उसको मानते हो जो हमारा कलेक्टिव वर्ड दिया गया है, देन वहाँ पर Verb भी आप लोग प्लूरल यूज़ करेंगे एंड प्लूरल प्रोनाउन भी यूज़ होगा। क्लियर रखना है। जैसे हम एग्जाम्पल पर देख लेते हैं, the committee are not un sorry हाँ unanimous us sorry unanimous in its opinion, यहाँ पर अस दोबारा आ गया है। चलिए, the committee are not unanimous in its opinions, तो यहाँ पर इट्स दिया गया है और यहाँ पर आर दिया गया है, तो ये यूज़ कतई नहीं हो सकता। आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब भी आप सिंगुलर नाउन लेते हैं देन आप Verb भी सिंगुलर लगाएंगे एंड प्रोनाउन भी सिंगुलर यूज़ करेंगे। अगर हमने इसको प्लूरल माना है कमेटी को, committee as like member of committee, हमने मेंबर मान लिया है तो हमने Verb आर यूज़ करी है यानी प्लूरल यूज़ करी है, देन यहाँ पर भी हमारा क्या होगा, दियर होगा। ओके, यहाँ पर इट्स नहीं हो सकता है, क्लियर रखना है आपको। यहाँ पर हम दियर फिल करेंगे, या तो फिर आप कर सकते हो सिंगुलर नाउन या फिर सिंगुलर Verb सिंगुलर प्रोनाउन। जैसे आप कमेटी को आप सिंगुलर कंसीडर करो, सिंगुलर मानो, देन आप यहाँ पर इज यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर फिर इट्स यूज़ कर सकते हैं। ये सारे जितने के जितने एग्जाम्पल दिए गए हैं आपको यही क्लियर रखना है कि अगर आपने सब्जेक्ट सिंगुलर माना है देन आप Verb भी सिंगुलर यूज़ करेंगे एंड प्रोनाउन, प्रोनाउन भी सिंगुलर यूज़ करेंगे। एंड अगर आपने प्लूरल नाउन माना है देन आप प्लूरल Verb यूज़ करेंगे एंड प्लूरल प्रोनाउन भी यूज़ करेंगे। ये क्लियर रखना है, अगर आप क्लियर नहीं रखते हो देन आपका गलत माना जाएगा, ठीक है। तो आपको अच्छे से करना है। एंड जैसे दिया गया the governing body at its meeting today have decided to appoint a lecturer. यहाँ पर क्या गलती है आप देख सकते हैं, यहाँ पर इट्स दिया गया है और यहाँ पर दिया गया है हैव। अगर यहाँ पर इट्स आएगा देन यहाँ पर हम Verb हैज़ यूज करेंगे, ओके। और अगर हम यहाँ पर दियर करते हैं, यहाँ पर हैव करेंगे तो हम यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, दियर, ठीक है। आपको दियर यूज करना है, याद रखना है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे, the board has decided to elect their new members. यहाँ पर हैज़ Verb यूज हुई है बिकॉज बोर्ड को एक ग्रुप माना गया है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंगुलर कंसीडर किया गया है, देन हमने सिंगुलर Verb यूज करी, तो यहाँ पर दियर नहीं होगा। आपको याद रखना है कि अगर आप सिंगुलर मानते हैं देन आपको सिंगुलर Verb और सिंगुलर प्रोनाउन भी यूज़ करनी है। अगर सिंगुलर Verb हैज़ है then यहाँ पर क्या हो जाएगा, ईट्स। ओके, एंड अगर आप इसको मानते हैं प्लूरल, यानी आप अगर इसको दियर मानते हैं then यहाँ पर हो जाएगा हैव। आपको ये याद रखना पड़ेगा और यही आपको इस रूल में याद रखना है। जब आप नाउन ऑफ Multitude यूज़ करेंगे then noun of multitude means आप उसको प्लूरल मान रहे हैं, प्लूरल मान रहे हैं, then आपको प्लूरल Verb भी यूज़ करनी है और प्लूरल प्रोनाउन भी यूज़ करना है। ओके, नेक्स्ट एग्जाम्पल देखेंगे। दिया गया है the teachers association has submitted a memorandum for the fulfilment of their demands. तो यहाँ पर देखो दिया गया है द टीचर्स एसोसिएशन, टीचर का जो संघ है, तो यहाँ पर हैज़ दिया गया है, मतलब टीचर के संघ का नाम है। तो अगर यहाँ पर हैज़ आया है देन यहाँ पर दियर नहीं आएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ईट्स। ओके, नेक्स्ट देखेंगे, अगर आप चाहो यहाँ पर दियर करना है आपको तो यहाँ पर इसको प्लूरल बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पर भी हम हैव यूज़ करेंगे। आपको सिंपल सा याद रखना है कि अगर आपने सिंगुलर नाउन माना है इसको, देन आप सिंगुलर Verb और सिंगुलर प्रोनाउन यूज़ करेंगे। ओके, एंड अगर आपने प्लूरल नाउन माना है then plural verb and plural pronoun use होगा। नेक्स्ट एग्जांपल देखेंगे तो नेक्स्ट में दिया गया है the government has to do so in their own interest. यहाँ पर गवर्नमेंट को एक मेंबर, मतलब मेंबर नहीं माना गया है, एक ग्रुप मान लिया गया है, देन उसका ग्रुप का नेम है, तो हमने सिंगुलर लिया है इसीलिए हमने ये हैज़ यूज किया है। देन यहाँ पर भी हम क्या यूज करेंगे, इट्स। ओके, चलिए नेक्स्ट एग्जांपल देखेंगे तो, अ, अब इस पर आप लोग चाहें तो इस पर दियर अगर आप लोग को यूज़ करना है देन आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हैव कर सकते हैं। तो ऊपर वाला रूल आपको क्लियर रखना है कि अगर आपने सिंगुलर नाउन माना है, singular verb singular pronoun use करना है, and plural noun plural verb plural pronoun, ये हो जाएगा आपका स्ट्रक्चर और इसी के अकॉर्डिंग आपको यूज़ कर देना है। तो, अ, हम सोच रहे हैं कि आपको आ गया होगा क्लियर, अब आप लोग गलती नहीं करने वाले हो। ओके, बट how आपको पता चल गया। अगर आपको रीजन चाहिए तो रीजन क्या होता है, देखो Collective Noun को अगर हम एक साथ रखते हैं तो ये क्या करता है, एक यूनिटी शो करता है, मतलब कि एक में आ गया, ठीक है। तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, उसको सिंगुलर मान लेते हैं, यूनिटी हो गई, देन सिंगुलर Verb और सिंगुलर प्रोनाउन यूज कर देना है। और अगर नाउन ऑफ Multitude आता है, नाउन ऑफ Multitude मतलब जब उसके मेंबर्स होते हैं, यूनिटी नहीं होती, वहाँ पर नंबर की बात हो जाती है, मेंबर्स के नंबर की, देन वहाँ पर उसको नाउन ऑफ Multitude कंसीडर किया जाता है एंड प्लूरल नाउन यूज करते हैं, plural verb and plural pronoun. तो चलिए आशा है आपको आ गया होगा समझ में। Yes, I have done it. Okay, and और अच्छे से हमने किया है, ठीक है, अब हम गलत नहीं करने वाले हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो पर मिलेंगे नेक्स्ट रूल।